आज हम मिलेट्स टाकोज बनाएंगे तो पहले हम उसके लिए पीलिंग तयार कर लेते हैं इसमें हम जो चमत जितना तेल डालेंगे इसमें वन टीस्पून जितनी बारिक कटी भी गालिक है यह डालके इसे सौते कर लेते हैं जब तक इसका स्मेल नहीं निकल जाता है दो से दो मिनिट लगेगे इसे सौते होने में इस तरह से हमारा गार्लिक शिग गया है अब हम इसमें जालेंगे एक बड़ा चमच्छ प्याच को भी तोड़ा सेखने पूंगे अब हम इसमें यह टमाटर डालेंगे एक बड़ा चमच्छ बारिक कटा हुआ यह मिक्स करते जाएंगे और मसाले डालते जाएंगे इसमें अब इसमें हाफ टीस में जितना नमक डालेंगे नमक आप स्वाट के अनुसार कम जादा डाल सकते हैं एक चमच जितना जीरा पावडर डालेंगे वन पूर टीस्पून ब्लैक प्रिपर डालेंगे काली मिस्च जितना ओरिक नो डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स दाल दीजें वन टीस्पून दन्या पावडर है वन पूर टीस्पून लाल मिस्ची का पावडर है और यह वन पूर टीस्पून जितना गरम मसाला है इसे इसे मसाले डालके मिक्स कर लेंगे मसालों को अच्छे से भूमिएंगे सेख लेंगे कि सिखने लगते हैं अब हम इसमें यह आड़ा कब बॉयल की वी चले ही है यह डालेंगे और आगर सब बॉयल क्या हुआ है यह मिलेट राइस है राइस की जगे हमें यह मिलेट से उसकर है जो बहुत ही हल्दी होका है इस तरह से हमारे मिलेट की पीलिंग तयार हो जाएगी इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लिए अब हो इसमें लिंबू का रस्ट आ लिए वाइन टीस्पूम जितना आप कम जाजा डाल सकते हैं अच्छे से धन्या पत्ती डाल दीजिए हरा धन्या जिससे वह वापी अच्छा प्लेगर आएगा अब हम यहारा मिलेट से पीलिंग तयार है इस तरह भी प्लेन भी खा सकते हैं हम इसे टाकोज में बरेंगे अब हम टाकोज बनाएंगे टाकोज के लिए रोटी सेखेंगे इसमें एक कप वीट फ्लार है आदा कप जवारी का आटा है शोरगम फ्लोर इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे हाफ टी स्पून जितना हाफ टी स्पून जितना चिली फ्लेक्स डालेंगे थोड़ी सी हल्डी डालेंगे जिससे इसमें भोती अच्छा स्वार आएगा और कलर भी आएगा दोनों आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्लार को अब इसका एक सॉफ्ट आटा लगाएंगे जिस तरह से अपने रोटी का आटा लगाते हैं प्लार के सता लेगे जिस तरह से अपने रांटा से बिलाएंगे इस तरह से हमारा आटा लग गया इसको हलका से ग्रीस करके पांच मिनित के लिए रख देंगे इसे पांच मिनित के लिए रख देते हैं अब हम इसके आठ टोटियाज बना लेंगे इस तरह से इसे बेलेंगे हम मीडियम साइज के फलकी की साइज बेल लेते हैं इस तरह से इस तरी थोना चाहिए इतना ही ना मुदा ना पतला यह बहुत अच्छे से ताको सिख्जाएंगे हमारे और यह सॉफ्ट बनेंगे बहुत हेल्दी होते हैं इसने शौर्णम फ्लोर है जवारी का आठा है इस तरह से इसे पहले से रोटियां भी बना के रख सकते हैं इस तरह से हम तावे पे सीख लेंगे इसे पर बना के रख से रहा हैं झाना के लेंगे ब ही बना के बना के लेंगे हैं तरह से बना का पहले बना का विता हैं इस तरह से दोनों साइट से सब्टापों सेख लेंगे अब हम यह हांकड है हांकड की जगे आप सार क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं हांकड में हम हलका सा नमक डालेंगे हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून जितना जीरा पौडर डालेंगे इसे अच्छे से मेक्स कर लीज़ें इस तरह से यह हांकड कर तैयार होगा अब इसके लिए सालेट बनाएंगे इसमें कैबीज है कैरेट है बारी ग्रेट करीवी और शिमला मिर्च है इसे इस तरह से मिक्स करके बना लीज़ें और आप मन पसंद वेजी यूज़ कर सकते हैं इसमें सालेट में इसमें हम डालेंगे एक चमज इतना निम्भू का रस और यह दन्या पत्ति है टू टेवल स्पून बारिक कटी दी हलका सा नमक वान फोट टीज़्पून जीरा पाउडर और यह वान फोट टीज़्पून जिली फ्लेक्स डालेंगे मिर्ची और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम जादा डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लीज़ें। इस तरह से यह हमारा तयार है सालेट। अब हम यह आवाकाड़ो से गौकाम ले डिप बनाएंगे यह आदा कब जितना गौकाम ले है क्रश की आवा इसमें वन टेबल स्पून जितना टमाटर डालेंगे। बारिक कटावा वन टेबल स्पून जितनी प्याज डालेंगे बारिक कटीवी। हाफ टी स्पून जितना निम्बू का रस डालेंगे। हलका सा नमक लेंगे नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज्यादा डाल सकते हैं। जितनी काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे। इस तरह से हमारा गौकमले डिक तयार है। अब हम असेंबल करेंगे सब चीज को। अब हम इसेंबल करेंगे। यह हमारा टाकूस हैं। इसमें पहले चीज डालेंगे। इस तरह अच्छे से चीज डाल लिए। चीज को अच्छे से स्प्रेड कर लिए। फिर इसमें यह फेलिंग डालेंगे। इस तरह से फिलींगा लिए। इसमे छिली सोस दालेंगे तो अच्छे से चीज डालेंगे। कि यह सालिट लगाई है कि यह अपनी हांकर वाली डिप है इसको डालेंगे ऐसे अच्छे से इस तरह से फोल्ड करके अच्छा से रोस्ट कर लेंगे से रोस्ट करते वागा सा तेल डालेंगे तवे पर जैसे अच्छा से क्रिस्पी सीख जाएगे वजिए वे मिल authority को आपाई है एकव और या कि युद कर दूस्ट क्रिस्पी सीख एरमा उगा आप घरकी डियसे एपाउ जाने वाले श्योछ्वत पडिस्पी क्या है ज्यवampa Youtube से च्छाह को च्छाह कर कि उने दो कि बजश एक पर फच्छा उने को एच्छागे लूश मेए जो जो एकि अजड़ें इसक्राफ हैं लुटा हैं कि इस तरह से हमारा देखिए कितना क्रिस्पी सिग्या और बहुती सुंदर तलर आया यह बहुती यमी लगेगा देखिए इस तरह से पूरा अच्छे से सिग्जाना चीए कि इस तरह से पाख लेगे देखिए बहुती अच्छा लेगे यमी है टाकोष कि इस तरह से हमारे सौफ टाकोष तैयार है हेल्दी मिलेट्स के साथ में तो प्लीज पूरा बनाईए वीडियो देखिए यह बच्छों को टिफिन में भी दे सकते हैं किटी पाटी में भी यूज कर सकते हैं रोटियां सेक्के रख लीजे फिर आये जब असेंबल करके फटा लाइक करिए लाइक करिए